लावराडोर नसल के कुत्ते भारत के लावा औस्टलिया कनेडा न्यूजीलेंड अमेरिका में बहुत पसंद किये जाते हैं डॉग बहुत ही प्यारे और अनुशासित होते हैं इन डॉग को बच्चों से लेकर बूरों तक सब भी पसंद किया करते हैं पुलिस सैना भी लावराडोर डॉग का इस्तिमाल करती है क्योंकि इस नसल के कुत्ते बहुत ही समझदार होशियार होते हैं इनका खेलपूत और गाइड के तौर पर भी उप्योग किया जाता है अगर हम कीमत की बात करें तो भारत में एक लावराडोर की कीमत लगभग 10-12,000 रुपे स्टार्ट हो जाती है और 25-30,000 रुपे तक जाती है जर्मन शेफर्ड कुत्तों की एक बड़ी नसल है इन्हें जर्मनी मूलका होने के एक कारण ही है नाम बिला है जर्मन शेफर्ड नसल को इनके ब्रिटिश नाम अल्शेशियन के नाम से भी जाना जाता है जर्मन शेफर्ड दुनिया के सबसे पसंदीगा कुत्तों की नसल में शुपार है जर्मन शेफर्ड नसल के कुत्ते इतने ताकत, बहुत धिक और प्रसिक्षित और आग्याकारी ह उने के कारण विकलांगों के सहियोग वह सहायता, खोज और बचाव, पुलिस और अन्य, सेन भूम काउम में भी अभिने सहित कई प्रकार के कार्यों के लिए आदर्श पालतु जानवर हैं। अगर हम इनकी कीमत की बात करें तो भारत में इनकी कीमत बारह से पच्चेस एर रोपे के पीच आखी जा सकती है। अगला नमबर आता है बुल्डॉग का, बुल्डॉग कुत्तों की एक बहुत ही प्रसिद और पसंद किया जाने वाली पर जाती हैं। इनके बृतानिया मूल के कारण इन्हें English Bulldog या British Bulldog भी कहा जाता है। इस नस्ल के कुत्तों का चवाब बहुत ही शादगून होता है। बुल्डॉग नस्ल के कुत्ते बहुत ही भारी भर कम होते हैं। इनके चहरे पर बहुत सारी जुर्या होती हैं और इनकी नाथ चप्ती होती है बुल्डॉग नसल के कुत्ते इनसानों के साथ बहुत ही जल्द धुल मिल जाते हैं इसी वजह से ज़्यादा तर लोग बुल्डॉग को पालना पसंद किया करते हैं अगर हम भारत में इसकी कीमत की बात करें तो लगभग 50,000 रुपे से 1,000,000 रुपे तर अच्छा बच जाता है अगला मॉल्टीज का मॉल्टीज नसल के कुत्तों को लोग बहुत अधित पसंद इसलिए करते हैं कि वह स्टेटस सिंबल के तौर पर रखा जाता है मॉल्टीज नसल के कुत्तों की उंचाई जादा नहीं होती इस नसल के कुत्ते ट्राइब ब्रीट के सब्सेत पुराने कुत्तों में फ्रुमा है इन नसल की एक विशेष्टता इनके मुलायम बाल होते हैं इस नसल को अमूमन महिलाएं जादा पसंद करती हैं और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो लगबग लगबग एक लाख रुपे के आसपास पर ये बच्चा आता है अगली ब्रीड आती है वीगल नस्ट वीगल नस्ट के कुत्ते बहुत ही शांसोहाब के होते हैं बीगल नस्ट के कुत्तों के कान लंबे होते हैं इस नस्ट के कुत्तों को शुमने की जबर सर्ष छमता होती है ये बहुत ही फ्रेंडली होते हैं और ये कभी भी दूसरों को नुकसान नहीं पहुँचाते हैं ये प्रजाती मुख्यताहा इंग्लेंड में विक्सित हुई है, इसकी कीमत और सतन इंडिया में, अगर हम बात करें कॉस्ट की, तो लगभग 20 से 25 यह रोपे के आसपास आपको मिल जाएगा. अगला नंबर आता है golden retriever का, golden retriever प्रजाती मुख्यता स्कॉटलेंड की नसल है, लेकिन यह ब्रिटेन, अमेरिका, भारत में भी पाए जाते हैं, इस प्रजाती के कुत्ते काफी समझदार होते हैं, इस प्रजाती के कुत्तों को इंसान से खास कर बच्चों के साथ काफी लग प्रजाती के कुट्टों को अधिकतर बच्चे बहुत पसंद करते हैं इस प्रजाती को अपना बनाने के लिए लगभग आपको जो रुपे खरच करना पड़ेगा इंडिया में 20-25 रुपे के आसपास अच्छा बच्चे आपको मिल जाएगा अगला नंबर आता है जैक रसल का जैक रसल नसल मुख्यता इंगलेंड की ब्रीड है इस प्रजाती के कुट्टों को खेल कूद बहुत पसंद होता है इन्हें एक जगह पर खाली बैठना बिल्कुल भी पसंद रही है यह हर समय कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते रहते हैं जैक रसल नसल के कुट्टे भी बीगल नसल के कुट्टों की तरह शांत सोभाब के होते हैं इस प्रजाती के कुट्टों को हमेशा ही एक अच्छी कमपनी की तलाश रहती है जिसके साथ ये खेल सकते हैं और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो लगभग इंडिया में 35-40 य बहुत ही शांसभाब और आलसी होते हैं इन्हें इंसानों की तरह सोना बहुत पसंद है ये अधिकतर समय सोते ही रहेंगे अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो इंडिया में लगभग 12-15,000-16,000 रुपे में ये मिल जाता है अगला नमबर आता है पूडल का पूडल अमेरिक इन कुटों का ओसतन जो लाइफ साइकल है वो 12-15 साल होता है पूडल दूसरी डॉग प्रीड के किसी भी डॉग के साथ एड़्जस नहीं होते है और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो लगभग 20-25,000 रुपे में इंडिया में एफलेविल हो जाता है वीडियो आप सभी क कैसी लगी एक बार कमेंट वोक्स में जरूर बताएं कौन से शहर से देख रहे हैं और अभी दग आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे बैल आइकन दवादी जिससे आपको सारे नए नोटिफिकेशन मिलते रहें थैंक यू सो मच आपका